What's up guys, I hope you are doing well. I am VeeR, welcome to Study Lover family. आज कोई इंपॉर्टेंट डे नहीं है, इसलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं एक शानदार क्विज के साथ में, जो कि आप लोगों को अटेम्प्ट करना है और आप लोग इसे रिवीजन क्विज भी बोल सकते हैं। और हाँ देखिए, कई सारे बच्चे बोले थे सर जो भी आप क्विज देते हैं मार्क्स में अच्छे नहीं आते हैं, डीमोटिवेशन फील होने लगता है। देखिए प्रैक्टिस एक ऐसी चीज़ है जो किसी भी इंसान को कहीं तक भी पहुंचा सकती है। अब ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि किस हद तक जाकर आप लोग प्रैक्टिस करते हैं। वो नहीं कहते कि इसमें घुल जाना, बिल्कुल एक तरीके से टूट कर मेहनत करना, तो वो वाली मेहनत यहाँ पर आप लोगों को जरूरत पड़ेगी अगर आप लोग रियली कंपटीशन में अपने आप को रखना चाहते हैं। बिल्कुल प्रैक्टिस शानदार तरीके से आप लोगों को करनी पड़ेगी। आप लोगों ने शायद वो वीडियो भी सुनी होगी जो मैंने फेसबुक पर शेयर की थी, तो वो भी आप लोग देखते हैं। सारे टॉपर्स का मानना ये है कि जितना रिविजन आप लोग करेंगे और प्रॉपर वे में चीज़ों को फॉलो कर कर चलेंगे एक शेड्यूल बनाकर, तभी चीज़ें हो पाएंगी। इसीलिए कहता हूँ कि मॉर्निंग में उठा करो अपने टाइम पर और पूरा शेड्यूल फॉलो करके चला करो, तभी आप लोग शाम तक अपने आप को कंफर्टेबल जोन में पाओगे और तभी आप लोग जिस रेस में दौड़ रहे हैं उस रेस में कहीं एग्जिस्ट कर पाओगे, वरना बहुत पीछे छूट जाओगे। आइए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फोर्टीन अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे की बात की जा रही है। बाबा साहेब बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी के जन्मदिन की बात की जा रही है। तो इनका जन्म मोहम्मद ये यहाँ पर महोबा मध्य प्रदेश में हुआ था, तो इसको आज के डेट में किसी और नाम से पुकारा जाता है, तो इसका नाम आप लोगों को बताना है। यानी कि जब यहाँ पर भीमराव अंबेडकर जी के नाम पर इसका नाम चेंज किया गया, अब उस नया नाम को आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट हम लोग बात करें इंडिया के द्वारा यहाँ पर अभी रिसेंटली पांच मेडल जीते गए, एक गोल्ड, दो सिल्वर और दो ब्रॉन्ज मेडल। तो ये boxing championship, world boxing championship कहां पर हो रही थी जिसमें हमारे द्वारा ये परफॉर्मेंस दी गई। नेक्स्ट बात की जा रही है union ministry and child and development जो है हमारी कंट्री की वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, इसके द्वारा अनाउंस किया गया है रिफंड करने के लिए जो सैलरी है स्टार्टिंग है कितने दिनों की या फिर कितने वीक की आप लोग बोल सकते हैं। 26 वीक की मैटरनिटी लीव यहाँ पर बढ़ा दी गई थी, तो उसी के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो आप लोगों को इसके बारे में हल्का सा आइडिया होना चाहिए। आगे बात करते हैं, यहाँ पर ये बात की जा रही थी एक शेड्यूल के बारे में जो हमारे संविधान में सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आया था 1992 में, उसके बारे में बात की जा रही है। तो कौन सा शेड्यूल ऐड किया गया था इसके द्वारा, ये आप लोगों को बताना है। वुमेन के लिए सीट कितनी रिजर्व होती है यहाँ पर जब हम बात करते हैं पंचायती राज पर, यानी कि ग्राउंड लेवल पर, ये आप लोगों को बताना है। इसके बारे में यहाँ पर नेक्स्ट जो बात की जा रही है, अभी रिसेंटली जो साइंटिस्ट हैं उनके द्वारा यहाँ पर डेवलप किया गया है एक सिस्टम जिसके तहत यहाँ पर किस बीमारी के बारे में तीन साल पहले ही पता लगाया जा सकेगा और इसके बाद में उस बीमारी को कहीं ना कहीं कोई ना कोई सोल्यूशन निकाला जाएगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक में जापान के साथ में कौन सी कंट्री है जिसके सबसे ज्यादा शेयर है, ये आप लोगों को बताना है। इंडिया का शेयर है यहाँ पर 6.3%, ठीक है। और यहाँ पर इसके बाद में आप लोग देखते हैं चाइना का भी शेयर हमसे थोड़ा सा ज्यादा है। ये एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं। और हाँ, इसी के साथ में एक छोटा सा करेक्शन भी है जो आप लोगों को करना है। एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में मैंने आप लोगों को 67 मेंबर बताए थे, तो 67 नहीं, अब यहाँ पर 68 मेंबर हो चुके हैं। तो चलिए आप भी इसी बहाने इसको याद कर लेना, एक बार जाकर एक बार उसका नाम आप लोग देखिएगा, कल फिर हम लोग उसके बारे में डिस्कस कर लेंगे। ओके, तो नेक्स्ट जो 68 मेंबर वो ऐड हुआ है जो रिसेंटली अभी, उसका नाम आप लोगों को पता होना चाहिए। ओके, आइए अब क्वेश्चन के आंसर देखते हैं। सबसे पहले इसका नाम चेंज किया गया, यह है डॉक्टर अंबेडकर नगर, ठीक है। तो ये मध्य प्रदेश के अंदर है जहां पर अंबेडकर जी पैदा हुए थे, तो इसके बारे में आइडिया होना चाहिए। जर्मनी है वो कंट्री जहां पर रिसेंटली अभी बॉक्सिंग वर्ल्ड कप देखने को मिला, हमारी कंट्री के द्वारा टोटल पांच मेडल जीते गए। ओके, एक गोल्ड था यहाँ पर। अच्छा, गोल्ड किस पर्सनैलिटी के द्वारा जीता गया ये याद है, कल ही आप लोगों को पढ़ाया था, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं, ये सेवन मंथ जो सेवन यहाँ पर वीक की बात की जा रही है, फर्स्ट सेवन वीक की ट्वेंटी सिक्स वीक में से जो जिन जिन वुमेन की सैलरी पंद्रह हजार से ऊपर है वो सैलरी यहाँ पर दी जाएगी वुमेन जो चाइल्ड डेवलपमेंट मिनिस्ट्री है उसके द्वारा, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। इलेवन शेड्यूल यहाँ पर ऐड किया गया था सेवेंटी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के तहत, और वन बाई थर्ड पोस्ट जो है यहाँ पर वो महिलाओं के लिए रिजर्व है पंचायती राज सिस्टम के तहत। और देखिए हमारी कंट्री में काफी लंबे समय से बात की जा रही है थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन प्रोवाइड कराने की महिलाओं के लिए, कहां पर, खासकर ये है हमारी पार्लियामेंट के अंदर, पर लेकिन अब तक इसको इंप्लीमेंट नहीं किया गया है क्योंकि कई सारी पॉलिटिकल पार्टी नहीं चाहती है कि वुमेन को इतना ज्यादा सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिले, और बार बार यहाँ पर ये अमेंडमेंट जो है रोक दिया गया है, काफी लंबे समय से ये पेंडिंग पड़ा हुआ है अमेंडमेंट। देखते हैं कब तक इनके चक्षु खुलते हैं और कब यहाँ पर ये 33% रिजर्वेशन प्रोवाइड कराते हैं। पंचायती राज सिस्टम में ये आज के डेट में अवेलेबल है। और अच्छी बात यहाँ पर यह है, अगर पंचायत की हम लोग बात करें, कई सारे राज्य ऐसे भी हैं जैसे उनमें से एक बिहार है जहां पर जो पंचायत में 50% तक ये एक तरीके से रिजर्वेशन दे रहे हैं महिलाओं को, तो ये काफी अच्छी बात है। ये बीमारी है डिमेंशिया, जिसका तीन साल पहले लगभग पता लगाया जा सकेगा एमआरआई के थ्रू, एमआरआई की जो स्कैन किया जाएगा उसके थ्रू, ताकि आने वाले टाइम में सोल्यूशन निकाला जा सके। एशियन डेवलपमेंट बैंक में जापान और यूएसए के सबसे ज्यादा शेयर हैं और इसके बाद में चाइना और फिर इंडिया। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एवरग्रीन क्वेश्चन है, ये पास्ट में कई बार इसके बारे में पूछा जा चुका है, तो इसके बारे में हल्का सा माइंड, हल्का सा आइडिया आप लोगों के माइंड में होना चाहिए। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं। आगे बात करते हैं इंपॉर्टेंट शॉर्ट News, यानी कि छोटी छोटी मगर मोटी बातें। तो सबसे पहले आप लोगों को दे दूं मैं जो आज की डेट में हमारा जो मौसम कैसा रहने वाला है, तो मौसम की <laughs> खबरें आप लोगों को सुना दूं पहले। तो मौसम जो है कुछ ऐसा रहने वाला है कि गर्ज के साथ में बारिश के छींटे पड़ने वाले हैं, तो सब अपना छाता छतरी जो भी है अपना घर से ले, बाहर लेकर निकले ताकि आप लोग अपने आप को उससे बचा सके। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि जो पहली बारिश होती है काफी लंबे समय के बाद में, अगर आप लोग सिटीज में रह रहे हैं तो आपको और ज्यादा अपने आप को प्रोटेक्ट करने की जरूरत है, क्योंकि ये जो होती है एक तरीके एसिड रेन के तरीके से भी आप लोग इसको देख सकते हैं, काफी आपकी स्किन को भी ये नुकसान पहुंचा सकती है। तो इस बारिश में नहाने की कृपया न करें। ओके, तो कैसा रहा आप लोग का आकाशवाणी? <laughs> आइए अब आगे चलते हैं। तो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ये अभी रिसेंटली बोला गया है कि दिल्ली एनसीआर वाले रीजन में दो आने वाले दिनों में काफी भयंकर तरीके की बारिश होने वाली है और मौसम जो है थोड़ा खराब रहने वाला है, और ये सब बोला जाता है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से, ठीक है। तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस यहाँ पर ये एक टर्म यूज होती है कई बार, यानी कि जो वेस्ट साइड में हमसे अगर आप लोग चलेंगे तो उस साइड में, यानी कि वेस्ट साइड की बात की जाती है। अगर आप लोग इसको बेल्ट को देखेंगे तो ये हो गया हमारा इस तरीके से बेल्ट अगर देखेंगे तो ये हो गया हमारा ईस्ट और ये हो गया हमारा वेस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर खासकर मेडिटेरेनियन वाले रीजन में अगर आप लोग बोलें तो इस तरीके से यहाँ पर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से यहाँ पर ये कंडीशन देखने को मिलती है, खासकर इस मौसम में कई बार, ठीक है। तो ये आइडिया आप लोगों को होना चाहिए। बाकी कई जगह पर जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में बारिश होने की संभावनाएं हैं। ओके, अच्छा, ये क्वेश्चन मुझे याद आ रहा है, वो काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। अभी रिसेंटली एक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये बोला गया था कि हमारी कंट्री में जो मानसून है वो बिलो एवरेज रहने वाला है। उसका नाम तो बताइए जरा कमेंट बॉक्स में। और अभी यहाँ पर हमारा जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसके द्वारा अभी कोई ऐसा डेटा तैयार नहीं किया गया। उसका जब डेटा आएगा तब उसके साथ में कंपेयर करेंगे, तब और ज्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर निकल के आएगी। इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जिसको आप लोग आईएमडी भी बोलते हैं, ये ministry of earth and science के अंदर में आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में। और इसके जो अगर बात करें पर्टिकुलर हेडक्वार्टर की, तो वो तो आप लोगों को न्यू दिल्ली में देखने को मिलेगा। बाकी इसके रीजनल ऑफिसेज भी है, कहां पर है? मुंबई, कोलकाता, नागपुर और पुणे। ठीक है, तो इसके बारे में आइडिया रखते हैं। मुंबई और कोलकाता तो समझ में आ गया, यहाँ पर चेन्नई नहीं है। ठीक है, तो कभी आप लोग चेन्नई देखने लगे, नागपुर है और पुणे है। तो टोटल मिलाकर मेन हो गया दिल्ली में, इसके अलावा मुंबई, कोलकाता, नागपुर और पुणे। तो ये रीजनल ऑफिसेज के बारे में ये पूछ लिया जाता है कई बार। 1875 में इसका गठन किया गया था और आज की डेट में जो मिनिस्टर है यहाँ पर रेस्पॉन्सिबल मिनिस्ट्री वो हर्षवर्धन जी के अंडर में है। ओके, और के जे रमेश आज के डेट में इसके डायरेक्टर हैं। तो ministry of earth and science के अंडर में ये डिपार्टमेंट आता है। आगे बढ़ता हूँ, नेक्स्ट News है यहाँ पर यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के बारे में। तो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में यानी कि यूएई में यहाँ पर अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड एक समिट होने वाली है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का मतलब होता है, कॉमन शब्दों में अगर समझाया जाए आप लोगों को, जब मशीन जो होती है वो इंसानों की तरीके से काम करने लगे तो वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। तो इसको यानी कि मशीन जो है बिना किसी के कंट्रोल में अपना खुद से काम करने लगे, जैसे आप लोगों ने चिट्टी रोबोट देखा रजनीकांत का, तो उसी के तरीके से आप लोग इसको समझ सकते हैं। तो इसी से रिलेटेड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड यहाँ पर एक समिट देखने को मिलेगी यूएई के यूएई के अंदर। और यहाँ पर फोकस किया जाएगा फ्यूचर क्या यहाँ पर रोल रहने वाला है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बिजनेस, सोसाइटी और गवर्नेंस के अंदर। तो तमाम मुद्दे यहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं। 30 से लेके ये फर्स्ट मई तक चलने वाली है, यानी कि 30 अप्रैल से फर्स्ट मई तक ये दुबई वर्ल्ड ट्रेड सेंटर में यहाँ पर होने वाली है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात की जा रही है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और पैलेस्टीन के बारे में। तो पैलेस्टीन के द्वारा नया कैबिनेट तैयार किया गया है, जो इनकमिंग प्राइम मिनिस्टर है यहाँ पर, जिनका नाम है ये है मोहम्मद इस्तेह। इनके द्वारा नया कैबिनेट अभी अनाउंस किया गया है यहाँ पर, और प्रेसिडेंट है यहाँ पर ये है महमूद अब्बास, जो कि यहाँ पर जो अभी रिसेंटली अब अगर बात की जाए इनके बारे में तो इनके साथ एक तरीके से नॉर्मल रिलेशन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। खासकर आप लोग बोल सकते हैं कि जो काम <laughs> जिसका पर्पज के लिए काम किया गया था, यानी कि इनका पर्पज बेसिकली क्या था कि जो इसराइल है वहां पर बेंजामिन नेतन्याहू जीत कर आए, तो उसके लिए इन्होंने जेरूसलम को इनकी कैपिटल बना दिया इसराइल की, गोलन हाइट जो है उसको इसका पार्ट बना दिया। तो जो भी मुद्दे हो सकते थे अब तक उसके खिलाफ में बोले थे, अब पता चली गया कि वो जीत के आ गया बंदा, तो अब सोच रहे हैं कि पैलेस्टीन के साथ में भी थोड़े रिलेशन अच्छे कर ले जाएं, इसलिए कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं इनकी गवर्नमेंट को। और इसी के साथ में सोच रहे हैं कि आने वाले टाइम में हम अच्छे से पीस के साथ में अपने रिलेशन इंप्रूव कर कर काम कर पाएंगे। तो देखने वाले देखने वाला टाइम होगा, देखते हैं कैसे काम करते हैं इनके साथ में। वैसे इंटरेस्टिंग है, चलिए जो भी है।
नेक्स्ट यहाँ पर आप लोगों को पता होना चाहिए हमारी रुपी की वैल्यू के बारे में। कई सारे बच्चे देखिए कमेंट करते हैं जब भी रुपी की वैल्यू घटती बढ़ती है कि सर ये कैसे चेंज होती है, तो आप लोगों को इसके बारे में डिटेल में मैंने वीडियो बना रखी है कि कैसे तय होती है रुपी वर्सेस डॉलर की वैल्यू। ये सारे जो भी डायमेंशन यहाँ पर हो सकती है वो सारी यहाँ पर इंक्लूड की है, तो आप लोग सर्च कर लीजिएगा कि ये ये वाला टाइटल लिखकर बाय VeeR, तो ये वीडियो आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये काफी इंटरेस्टिंग वीडियो इसलिए बनाई गई थी क्योंकि ये रुपी की वैल्यू डॉलर के मुकाबले ऊपर नीचे होती रहती है, और जब यहाँ पर 74 75 के करीब पहुंच गई थी तो उस टाइम पर ये वीडियो बनाई गई थी और लगभग छह महीने इसको हो चुके हैं। तो आप लोग भी इसको देख सकते हैं, आप लोगों को पूरा आइडिया हो जाएगा कैसे कैसे किस किस टाइम पर क्या कंडीशन बनती है जब रुपी की वैल्यू चेंज होती है डॉलर के कंपेयर में। कुछ दिनों पहले हमारे रुपी की वैल्यू स्ट्रॉन्ग हो गई थी, लेकिन फिर से ये गिर गई है, 69.18 हो गई है डॉलर के कंपेयर में, यानी कि एक डॉलर की वैल्यू 69.8 रुपी के बराबर हो गई है, 69.18 रुपी। ओके, तो ये काफी गलत बात बोल सकते हैं अगर हमारी कंट्री की इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो। देखिए दो चीजें होती हैं, एक तो होता है एक्सपोर्ट, एक होता है इंपोर्ट। अगर यहाँ पर रुपी की वैल्यू डिक्रीज हो रही है डॉलर के कंपेयर में तो क्या होगा, हमारा जो एक्सपोर्ट है वो सस्ता हो जाएगा, तो हम लोगों को फायदा होने लगता है इससे। पर लेकिन इंपोर्ट महंगा हो जाता है क्योंकि हम लोग को ज्यादा पैसे देने पड़ते हैं डॉलर से हम जब खरीदारी करते हैं अपना पेट्रोलियम प्रोडक्ट वगैरह, और हमारा इंपोर्ट जो है वो ज्यादा है एज कंपेयर टू एक्सपोर्ट के, तो इसलिए रुपी की वैल्यू जब भी यहाँ पर डाउन होती है तब तब हमारी इकोनॉमी पर नेगेटिव इंपैक्ट ज्यादा देखने को मिलता है। ओके, तो इस तरीके से आप लोग इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। बाकी मोर इन्फॉर्मेशन के लिए आप लोग इस वीडियो को विजिट कर सकते हैं। आगे चलता हूं, नेक्स्ट जो बात की जा रही है यहाँ पर केरला के बारे में बात की जा रही है। केरला में यहाँ पर ये है यहाँ पर मलयालम न्यू ईयर। तो मलयालम नॉर्मली लैंग्वेज की बात की जाए तो ये भी केरला में ही यूज की जाती है। मलयाली, आप लोगों ने मलयालम लैंग्वेज का नाम सुना होगा, तो ये केरला में ही यूज की जाती है। तो न्यू ईयर यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है जो कि विशु, ये celebrating Vishu Malayalam new year. तो ये यहाँ पर जो इनका होता है ये कनी दर्शनम और विष्णु कनी जो कि इनके यहाँ पर देखने को मिलता है, जिसके सेलिब्रेशन में यहाँ पर ये इस तरीके से सेलिब्रेट करते हैं। यानी कि यहाँ पर एक तरीके से आप लोग देखते हैं फल फ्रूट्स वगैरह बहुत सारे, राइस ग्रेन या फिर यहाँ पर कोकोनट वगैरह या फिर मतलब बहुत सारे बनाना वगैरह, पता नहीं क्या क्या रखा हुआ है, ये सब इसके साथ में सेलिब्रेट करते हैं एक नए ईयर को, नया चेंज जब होता है। ठीक है, तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रखते हैं किस किस नाम से कहाँ पर क्या पुकारा जाता है, तो है विशु। ठीक है, तो ये केरला में सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर ये देखिए काफी गलत एक तरीके से नेगेटिव इंपैक्ट डालने वाली चीजें होती हैं। एसएससी के पेपर लीक होते हुए बहुत फ्रीक्वेंटली आप लोग सुनते हैं। यही एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन है जो मुझे यूपीएससी का जो पेपर होता है वो सबसे अच्छा लगता है। चाहे यूपीएससी कोई भी पेपर कंडक्ट क्यों ना कराती हो, एनडीए हो गया, सीडीएस हो गया, सीएपीएफ या फिर सिविल सर्विसेज या आईएएस, आईएएस, कोई सा भी पेपर क्यों ना कंडक्ट कराती हो, यूपीएससी का एक तो जब फॉर्म पेपर आप लोग देने जाते हैं ना तो फॉर्म जो रहता है उसका इतना एक सिंपल सा रहता है, जब एग्जामिनेशन में बैठते हैं ओनली दो एंट्री करनी पड़ती है ऊपर, इसके अलावा और कुछ नहीं करना है। यानी कि आसानी से, और कभी भी आप लोग नॉर्मली ये नहीं देखा होगा कि यूपीएससी का पेपर लीक हो गया है। और पेपर का एक स्टैंडर्ड रहता है, अगर आप लोग दिमाग को यूज करोगे तो ही पेपर सोल्व कर पाओगे, ऐसा नहीं है कि एसएससी में आप लोग जाकर बैठो और पेपर को सोल्व कर दो। कुछ चीजें आप लोग ऐसा होगा कि अच्छे से अगर आप लोग रटकर चीजें चले गए हैं, पुराने पेपर को आप लोगों ने अच्छे से देख लिया है, तो एसएससी में कई बार क्या करते हैं उसे पेपर को उठा के भी रिपीट कर देते हैं। कई बार यहाँ पर क्या करते हैं, एक सीटिंग जो रहती है उसमें पेपर को टफ बना देते हैं, दूसरी में हल्का बना देते हैं। तो इससे बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली एक तरीके से आप लोग बच्चों के ऊपर बोल सकते हैं नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है, चलो ये भी सब चीजें बच्चे एक बार को झेल लें, फिर पेपर जो लीक होता है और उसके बाद में जो कैंसिल होता है, समझ रहे हैं कि एक एक साल, दो दो साल, तीन तीन साल तक वेट में रहते हैं बच्चे, उनकी लाइफ के कीमती ईयर जो है इन सही तरीके से पेपर के चक्कर में बर्बाद हो जा रहे हैं। और खासकर जो प्राइवेट कोचिंग है वो इस तरीके के धंधे काफी कर रहे हैं, यानी कि पेपर लीक कराने का काम कर रहे हैं और यहाँ पर जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो भी उनके साथ में मिल जाता है और फिर तो बस माशाअल्लाह काम ही कुछ और होता है। तो देखिए इसकी वजह से सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम होती है, जो पढ़ने वाले बच्चे जो अपनी मेहनत से काम कर रहे हैं वो काफी डिमोटिवेट हो जाते हैं। खासकर रीजन ये होता है कि जब देखिए जब यहाँ पर कट ऑफ जो रहेगा 200 में से कट ऑफ जा रहा है 196, यानी कि कौन सा तीस मार्क कहाँ है भैया बैठा हुआ है जो इतना यहाँ पर कंप्यूटर की तरीके से पेपर को सोल्व कर रहा है, इतना कौन हो गया इतना होशियार बंदा कि जो 200 में से 96 और 98 और 90 से ऊपर कट ऑफ जा रहा है। तो ये देखिए सीधी सीधी मिली भगत यहाँ पर हो जाती है। तो इसकी वजह से जो पढ़ने वाले बच्चे हैं उन पर काफी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, ठीक है। तो देखिए कई बार इसके बारे में बात भी की जाती है कि यहाँ पर यूपीएससी को कंडक्ट कराना चाहिए ये सारे एग्जाम, और यूपीएससी की जो नीचे वाली पोस्ट है वहाँ पर वो खासकर एसएससी के थ्रू वो यहाँ पर जो सेलेक्ट की जाती है वो नीचे वाली पोस्ट यूपीएससी में डाल देनी चाहिए। बहुत कुछ यहाँ पर चल रहा है पर लेकिन सोचते रहते हैं, करना कुछ ज्यादा होता नहीं है। चलिए जो भी है आप लोग अपनी मेहनत पर भरोसा रखिए और मेहनत कभी बर्बाद नहीं जाती, ये एक बात की बस मैं आप लोगों को गारंटी दे, दे सकता हूँ। अगर एक बार मेहनत कर ली ना वो लाइफ में कभी बर्बाद नहीं जाने वाली है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिए। तो अपनी मेहनत करते रहिए, किसी न किसी रूप में आप लोग जरूर उस मेहनत को यूज कर पाएंगे फ्यूचर में अपनी लाइफ को बनाने में। आप लोगों से ये कुछ क्वेश्चन पूछे गए थे, इनके आंसर आप लोग देख लीजिए। व्हीलर आइलैंड के बारे में पूछा था, ये आप लोगों को देखने को मिलता है बे ऑफ बंगाल में, उड़ीसा में, और यहाँ पर यह भद्रक डिस्ट्रिक्ट, इसी का नाम चेंज करके 2015 में एपीजे अब्दुल कलाम सर के नाम पर इसका नाम रख दिया गया था, डॉक्टर कलाम आइलैंड। तो इसका नाम आप लोग याद रख सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार न्यूज में रहता है। विश्व भारती यूनिवर्सिटी जिसका गठन किया गया था 1921 में रविंद्रनाथ टैगोर जी को द्वारा। रविंद्रनाथ टैगोर जी से रिलेटेड अभी कई सारी न्यूज थी, जिस तरीके से जलियांवाला बाग की बात करें तभी ये न्यूज में थे। इसी के साथ में अगर नोबेल प्राइज की बात करें तो 1913 में फर्स्ट एशियन थे जिनको नोबेल प्राइज मिला था, ठीक है, लिटरेचर के फील्ड में। कौन सी किताब है ये आप लोगों को याद है? नहीं याद है तो जाकर देखिएगा, इंटरेस्टिंग है, पता होना चाहिए। जो चांसलर है यहाँ पर वो प्राइम मिनिस्टर हैं और ये इकलौती यूनिवर्सिटी है जिसके चांसलर प्राइम मिनिस्टर हैं। वाइस चांसलर यहाँ पर प्रोफेसर ये है विद्युत चक्रवर्ती, इनका नाम भी आप लोग याद रखते हैं। इसी के साथ में where the world makes a home in a single nest nest, तो यहाँ पर ये है इसका मोटो, ठीक है, यानी कि एक घोंसले में पूरा वर्ल्ड अपना घर बनाता है, उस तरीके का यहाँ पर संसार है, यानी कि सबको एक तरीके से मिलजुल कर रहना चाहिए, इनडायरेक्ट वे में ये बोला जा रहा है। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं।
आगे नजर डालते हैं यहाँ पर नेशनल और इंटरनेशनल News के ऊपर और थोड़ा डिटेल में News आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। सबसे पहली News यहाँ पर News क्या एक इन्फॉर्मेशन है पूरी, यहाँ पर सोचा कि आप लोगों को थोड़ा इसके बारे में बता दिया जाए जो भी कैलाश मानसरोवर की यात्रा करते हैं उनके बारे में। कैलाश मानसरोवर की जो यात्रा की जाती है ये हमारी कंट्री से काफी लोग जाते हैं और खासकर ये यहाँ पर नेपाल से होते हुए भी यहाँ पर इसके आप लोग देखने को मिलते हैं, यहाँ पर जाया जाता है। इसीलिए जो हमारी एम्बेसी है यहाँ पर नेपाल के अंदर, उसने यहाँ पर कुछ एडवाइजरी जारी की है, उसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। सबसे पहले तो अप्रोप्रिएट यहाँ पर चाइनीज वीजा लेना पड़ता है ट्रेवल करने के लिए तिब्बत में, क्योंकि तिब्बत आज की डेट में चाइना का पार्ट है, तो वहां से होते हुए और ये यहाँ पर जो रिस्ट्रिक्टेड रहता है एरिया, इसके बाद में आप लोग याद रखते हैं इसका नाम है सिमीकोट और हिल, और यहाँ पर यह है हिलसा, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर एरिया है नेपाल के अंदर जहां तक लिमिटेड रहता है। इंश्योरेंस कवरेज यहाँ पर होना चाहिए, खासकर अगर किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम आती है तो उसके लिए इंश्योरेंस कवरेज यहाँ पर होता है। इसी के साथ में जो जर्नी रहती है, खासकर जिनको हेल्थ के जो रिस्क होते हैं, ऑक्सीजन की, क्योंकि हाई एल्टीट्यूड पर है, ऊंचाई पर है, तो ऑक्सीजन की कमी रहती है, तो इसलिए उसके बारे में पहले ही चेतावनी दे दी जाती है, यानी कि एक हष्ट-पुष्ट इंसान यहाँ पर जाना चाहिए। इसी के साथ में अगर किसी को लगता है कोई प्रॉब्लम है तो अपनी मेडिसिन यहाँ पर लेकर चले, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर कंडीशन रहती है इसके साथ में। और मिनिमम यहाँ पर टेन डेज का रिजर्व होना चाहिए, क्योंकि इतना लंबा यहाँ पर ये रास्ता पड़ जाता है। इसी के साथ में जहां पर पर्टिकुलर एरिया की बात की जा रही है वहां पर एटीएम वगैरह होता नहीं है, तो एडुकेट आप लोगों के पास में कैश होना चाहिए इमरजेंसी कंडीशन को मीट करने के लिए। सिम वगैरह आप लोगों के प्रॉपर होने चाहिए, इंटरनेशनल रोमिंग फैसिलिटी होनी चाहिए वहां पर। इसी के साथ में कई बार अगर नेटवर्क नहीं आते हैं तो और भी प्रॉब्लम देखने को मिलती है, या फिर नेटवर्क लो रहते हैं तो मैसेंजर एप्लीकेशन जैसे कि व्हाट्सएप हो गया या फिर टेलीग्राम पर भी आज के डेट में आप लोग कॉल कर सकते हैं आसानी से, या फिर इसके अलावा जो फेसबुक का मैसेंजर हो गया, तो ये सब इस तरह कम्युनिकेशन के थ्रू आप लोग कनेक्ट रहने के लिए अपने आसपास के लोगों के साथ में, तो ये भी ऐप वहां पर इंस्टॉल कर कर चलना चाहिए। यानी कि एक तरीके से बताया जा रहा है कैसे आप लोग सिक्योर ट्रेवल कर सकते हैं अगर कैलाश मानसरोवर की यात्रा करने आप लोग जाते हैं तो। नेक्स्ट News यहाँ पर यूएसए के बारे में एक बात आप लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए, ट्रांसजेंडर, किन्नर या फिर हिजरा जिसको आप लोग बोलते हैं, यूएसए में फोर्सेज में उसको अलाउ नहीं किया जाता है, उसके ऊपर बैन है। पर लेकिन अभी बात यह आ रही है कि ये ब्लैंकेट ऐसा नहीं है कि एकदम बिल्कुल कंप्लीटली बैन है। अगर किसी ने ट्रांजिशन यहाँ पर कराया है तो उसको यहाँ पर कोई इस तरीके से चेक नहीं किया जाएगा, या फिर ऑलरेडी ट्रांजिशन करा चुका है, या फिर जो अभी प्रोसीजर में है उन पर कोई इसका इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। जो अलग से अगर नए कोई रिक्रूटमेंट यहाँ पर होनी है तो उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। इसको लेकर ये काफी News में भी था, क्योंकि ट्रांसजेंडर जो कम्युनिटी है उनके भी राइट होते हैं, उनको यहाँ पर इस तरीके से आप लोग बैन नहीं कर सकते। इसके लेकर काफी प्रोटेस्ट भी यहाँ पर देखने को मिले थे। तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में ये डोनाल्ड ट्रंप साहब की कंट्रोवर्सी थी जो यहाँ पर, जिसकी वजह से ये News में थे। इनको कोई ना कोई रीजन चाहिए News में रहने का, बेसिक पर्पज ये है। जब ये मॉर्निंग में न्यूज़ पेपर पढ़ते होंगे, बोलते होंगे कि यार आज तो कोई पिक्चर ही नहीं आई है, ऐसा कैसे हो गया। कल लो दमादम, कभी ट्वीट और कभी कुछ और कभी कुछ, फिर लो अगले दिन सारी पिक्चर इनकी न्यूज़पेपर में। सही है, अपने आप को अपने आप ही इंटरटेन करता रहता है बंदा, ऐसा ही बंदा होना चाहिए, खुश रहना <laughs> बंदा जो है वो खुश रहना चाहिए।
आगे बात करते हैं राज्य के बारे में, स्टेट की जो न्यूज़ निकल कर आ रही है। कुछ दिनों पहले आप लोगों को याद होगा हम लोगों ने वेस्ट बंगाल के बारे में सेम न्यूज़ डिस्कस की थी। अब हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पर हरियाणा के बारे में। अभी सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा Haryana state pollution control board को बोला है कि इमीडिएटली जो इंडस्ट्रियल यूनिट है यमुनानगर, पानीपत और कुंडली, सोनीपत के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर, ये काफी बड़ा इंपैक्ट डाल रही है यमुना रिवर के ऊपर, क्योंकि जो water prevention and control of pollution act 1974 है उसके तहत यहाँ पर ये एक तरीके से कंप्लाई नहीं कर रहे हैं उन सिचुएशन के साथ में, यानी कि वानी जो है वो बहुत ज्यादा पोल्यूटेड होता दिख रहा है यहाँ पर। यमुना पोल्यूशन मॉनिटरिंग कमेटी के द्वारा यहाँ पर रिपोर्ट सबमिट की गई जब सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को, तो तब यहाँ पर ये रिपोर्ट निकल कर आई। अनट्रीटेड इंडस्ट्रियल जो वेस्ट होता है, यानी कि जो भी यहाँ पर गंदा पानी निकलता है इंडस्ट्रियल यूनिट से, यानी कि जो जो भी यहाँ पर जो भी इंडस्ट्रीज है उनसे, उसको ट्रीट नहीं किया जाता है, यानी कि उसको सही पानी में कन्वर्ट नहीं किया जाता है और वैसे उसको डाल दिया जाता है, जिसकी वजह से बहुत बड़ा इंपैक्ट डलता है। खासकर जो भी पानी में जो भी जीव जंतु रहते हैं उनके ऊपर भी काफी बड़ा इंपैक्ट इसका पड़ता हुआ नजर आता है। तो देखते हैं क्या सोल्यूशन निकलता है और कैसे यहाँ पर इस प्रॉब्लम का साधन निकालते हैं, आगे आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो न्यूज है यहाँ पर ये बात की जा रही है हायर ग्रोथ के बारे में, खासकर गाँव वाले एरिया की। तो ministry of rural and development की साइड से यहाँ पर ये न्यूज निकल कर आ रही है। Ministry of rural and development जो यहाँ पर हेडेड की जा रही है, यहाँ पर सेक्रेटरी यानी कि जो यहाँ पर ये पर्टिकुलर एरिया हेडेड किया जा रहा है यहाँ पर, ये है यहाँ पर अमरजीत सिन्हा। तो अब बात ये निकल कर आ रही है रिसेंटली अभी जो हमारी कंट्री के फाइनेंस कमीशन जो नए नियुक्त किए थे एन के सिंह जी, तो इनकी अध्यक्षता में यहाँ पर अभी चीजों को रिव्यू किया जा रहा है कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम है, कहाँ पर इफिशियंसी और कहाँ पर ट्रांसपेरेंसी बढ़ाई जा सकती है, उन सब चीजों पर फोकस देकर चला जा रहा है। देखिए गांव वाले एरिया में अगर आप लोगों को ढंग से काम करना है तो ग्राम पंचायत को आप लोगों को साथ में लेकर चलना पड़ेगा। तो उसी से रिलेटेड डेटा भी इकट्ठा किया जा रहा है कि किस तरीके से गाँव में हम लोग ग्रोथ लेकर आ सकते हैं। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन तो ये अभी आप लोगों को देखने को मिल रहा है, जो कि एन के सिंह जी की अध्यक्षता में यहाँ पर स्टेब्लिश किया गया था। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का टाइम पीरियड कब से कब तक रहने वाला है ये आप लोगों को जरूर जाकर देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर अवार्ड और ऑनर के बारे में। तो काफी लंबे जद्दोजहद के बाद यहाँ पर गोल्फ जो टाइगर वुड है, एक तरीके से महान प्लेयर हैं, इनके बारे में आप लोगों ने कई बार सुना होगा। तो ये फिर से वापस आ गए यहाँ पर गोल्फ के फील्ड में और इनके द्वारा फिफ्थ मास्टर अभी खिताब जीता गया और इसी के साथ में ये इनका पंद्रहवां सबसे बड़ा खिताब यहाँ पर माना जा रहा है। तो इसके बारे में आप लोग हल्का सा आइडिया रख सकते हैं, कई बार आप लोगों से इस तरीके की बातें पूछ ली जाती हैं क्योंकि काफी लंबे समय के बाद ये बैक टू द पवेलियन आए हैं। तो ये जो विक्ट्री यहाँ पर इनकी जो देखने को मिल रही है तो ये काफी एक तरीके से इनकी पोजीशन में भी सुधार करेगी जो कि इनकी अब तक पोजीशन थी। तो यहाँ पर जो ऑल टाइम रिकॉर्ड होल्डर है उससे ये थ्री पायदान पीछे भी यहाँ पर है, तो देखते हैं कब तक उनको अचीव कर पाते हैं। जैक निकोलस का आप लोग नाम याद रख सकते हैं। ओके, आइए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो न्यूज है यहाँ पर ये निकल कर आ रही है जापान के बारे में। जापान में सोशल आइसोलेशन बहुत ज्यादा देखने को मिल रहा है, यानी कि एक तरीके से एक पर्टिकुलर कमरे में रहना और अपनी जिंदगी उसी में व्यतीत कर देना, इस तरीके की कंडीशन बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर लगभग छह लाख जो जापानीज पीपल हैं ये यहाँ पर बोला जा रहा है यहाँ पर आज के डेट में सोशल आइसोलेशन में रह रहे हैं और ये लगभग हो रहा है चालीस साल से जो ऊपर की उम्र के हैं। और खासकर इसको ये एक फिनोमिनन है जिसको ये बोलते हैं ही की कोमोरी। तो हिकिकोमोरी जो है यहाँ पर ये एक तरीके से इस तरीके की सिचुएशन है जब आप लोग लंबे समय तक काम पे नहीं जाते हैं, स्कूल में नहीं जाते हैं, लगभग छह महीने तक आप लोग किसी के साथ में इंटरेक्शन नहीं करते हैं, तो ये टर्म यहाँ पर यूज की जाती है। तो ये काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर कंडीशन देखने को मिल रही है। आप लोगों से पूछा जा सकता है हिकिकोमोरी नाम देके बोल दिया कि सैटेलाइट है, ये एक रडार है, ये एक तरीके गन है या मिसाइल है, तो इस तरीके से भी कई बार क्वेश्चन बन जाते हैं, तो ये याद रखिएगा क्यों अभी न्यूज में है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर पर्सन इन न्यूज के बारे में। तो काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी यहाँ पर आप लोगों को पता होगा 2014 में दो राज्य बने यहाँ पर, एक राज्य में से निकलकर यानी कि तेलंगाना और आंध्र प्रदेश नए राज्य बनाए गए। तो यहाँ पर जब बात की नए राज्य की तो नए हाईकोर्ट की बात निकल कर आई और जब नए हाईकोर्ट बनते हैं तो वहाँ पर नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की भी, chief justice of high court की भी बात की जाती है। तो अभी रिसेंटली यहाँ पर विक्रम नाथ जो नए सीनियर मोस्ट जज इलाहाबाद हाईकोर्ट के अपॉइंट किया गया first chief justice of newly constituted Andhra जो यहाँ पर आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट है उसका। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। ये जो यहाँ पर ये अपॉइंटमेंट की गई है तो यहाँ पर ये कोलेजियम सिस्टम के द्वारा की गई है और खासकर जो हेड किया जाता है chief justice of India Ranjan Gogoi ji के द्वारा, ठीक है। तो इसी के साथ में यहाँ पर जो बात की गई थी स्टेब्लिश करने के लिए फर्स्ट जनवरी को की गई थी, तो तब से यहाँ पर तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के जो कोर्ट थे वो साथ में काम कर रहे थे। तो ये तमाम मुद्दे आप लोग आइडिया रख सकते हैं। नाथ जी के बारे में बताया गया है वैसे 1986 में जो इनको लॉ की डिग्री मिली थी, इसके बाद में इन्होंने इलाहाबाद हाईकोर्ट में एज ए लॉयर प्रैक्टिस किया था और बाद में चल के इनको इलाहाबाद हाईकोर्ट में एडिशनल जज की पोस्ट दे दी गई और बाद में चलकर इनको 2006 में परमानेंट जज बना दिया, जिनको अब first chief justice of Andhra Pradesh high court बनाया गया है। आगे बात करते हैं नेशनल पार्क के बारे में। आज का जो नेशनल पार्क है आप लोग का ये है Betla national park. Betla national park यहाँ पर ये कहाँ पर देखने को मिला है? झारखंड में। एग्जैक्ट लोकेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर। झारखंड में भी जो इंपॉर्टेंट जगह कई बार पूछ लिया जाता है पर्टिकुलर एरिया का नाम, तो छोटा नागपुर प्लेटू के अंदर ये आप लोगों को देखने को मिलता है। पालामऊ डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर, ये 1989 में इसको स्टेब्लिश किया गया था और हाथी काफी लार्ज स्केल पर यहाँ पर देखने को मिलते हैं। बाकी काफी इंटरेस्टिंग है यहाँ पर, जैसे मैंने आप लोगों से बोला कल पॉलिटी के दो दो पोर्शन आप लोग जाकर रिवाइज करना है, यानी कि दो पार्ट में मैंने यहाँ पर पंचायती राज सिस्टम फिनिश किया था। तो कई सारे मेल मुझे आए, बच्चे बोल रहे हैं कि सर इतना ज़्यादा बर्डन हो जाता है, कैसे इसको हैंडल किया जाए। देखिए अभी कुछ भी बर्डन नहीं है, जब आप लोग एडमिनिस्ट्रेशन में जाएंगे असली बर्डन आप लोगों को वहां पर देखने को मिलेगा कि कैसे मैनेज करना है सब चीज़ों को। एक एक अगर आप लोगों को ज़्यादा दे दिया रिविजन करने के लिए तो कई सारे मेल आ गए, तो देखिए ये ऐसी चीज़ें अच्छी नहीं लगती हैं, ठीक है। आप लोग कर सकते हैं इसको टाइम निकालकर, कोई बड़ी बात होती नहीं है, वैसे भी ज़्यादा बड़े लेक्चर नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा आधे आधे घंटे के लेक्चर हैं। चलिए फिर भी जो भी है आप लोगों को जैसे भी सूटेबल लगे, आज मैं कोई नया पॉलिटी का रिवीजन ही दे रहा हूँ, आप लोग जाकर जिस किसी ने कर लिया था अच्छी बात है, वो नेक्स्ट लेक्चर रिवाइज कर सकता है। बाकी के जिस किसी ने नहीं किया था वो उसके लिए सेकंड लेक्चर है आज।
रिवाइज अच्छे से कीजिएगा जाकर, ठीक है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका प्रोवाइड करा दूंगा। कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट किया कीजिए ताकि मुझे भी अच्छा लगे, क्योंकि देखिए मैं कुछ काम अगर करता हूँ ना तो थोड़ा सा जोश में आके मैंने कहा चलो आज कुछ ज़्यादा कर लेते हैं, तो रीज़न ये रहता है कि मुझे लगता है कि कम से कम थोड़ा सा आप लोगों के अंदर भी जोश निकल कर आए। और आपका जोश देखिए, मैं आप लोगों को जोश देता हूँ, आप मुझको जोश देते हैं, यानी कि अगर मैं आप लोग कुछ काम करने के लिए देता हूँ और आप लोगों को काम को रिटर्न पूरे जोश के साथ में करते हैं तो मेरे अंदर और जोश आता है कि हाँ कुछ और अच्छे से किया जाए। तो ये एक साइकिल होती है। तो अगर इस साइकिल को आप लोग पकड़ लेते हैं तो सही डायरेक्शन में चलते रहेंगे, साइकिल से आप लोग पीछे छूट जाएंगे तो फिर आप लोगों को ऐसे लगेगा कि दुनिया कटी कटी सी चल रहा है बस ऐसे ही, तो जापान वाला फंडा हो जाएगा, फिर वो दुनिया से कटे कटे नजर आओगे। <laughs> तो कोशिश करो कि उस कंडीशन में ना पड़ो। पहले हम लोगों ने जाना यहाँ पर किसके बारे में ये बात की जा रही थी, यहाँ पर एक क्विज के बारे में अच्छे से अटेम्प्ट किया। इसके बाद में आप लोगों को आंसर बताए गए। फिर मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट के बारे में आकाशवाणी मैंने आप लोगों को कर कर बताई थी। इसके अलावा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मीटिंग के बारे में हम लोगों ने समझा। नेक्स्ट यूएसए और पैलेस्टीन के बारे में जिक्र किया गया, वो हम लोगों ने जाना। इसके अलावा यहाँ पर बात की गई Rupee की वैल्यू की, और मैंने आप लोगों को ये भी बताया कि कैसे आप लोग इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। केरला के बारे में यहाँ पर केरला का जो मलयालम न्यू ईयर के बारे में समझा। नेक्स्ट यहाँ पर पेपर लीक की जो कहानी है वो तो आप सभी लोग जानते हैं। क्वेश्चन के आंसर शानदार तरीके से दिए जाते हैं, कई सारे बच्चे एक लाइन में लिखकर छोड़ देते हैं। ये मेरा पर्पज नहीं होता है, पर्पज ये होता है कि डिटेल में जाकर उसके बारे में आप लोग पढ़ो। जो कई सारे बच्चों को देखो वो अच्छा डिटेल में आंसर यहाँ पर कर रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पर हम लोगों ने कैलाश मानसरोवर की डिटेल में यात्रा की। इसी के साथ में यहाँ पर यूएसए में ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के साथ में क्या हो रहा है वो समझा। नेक्स्ट यहाँ पर पोल्यूशन की बात की, खासकर यमुना रिवर के अंदर। इसी के साथ में हायर इंक्लूसिव जो ग्रोथ की बात की जा रही है वो बातें हम लोगों ने अंडरस्टैंड की। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर टाइगर वुड के बारे में जाना, जो कि एक गोल्फ प्लेयर हैं। जापान में क्या कंडीशन है यहाँ पर, तो हिकी कोमारी के बारे में हम लोगों ने समझा। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट के बारे में जाना। इसी के साथ में हम लोगों ने यहाँ पर एक नेशनल पार्क देखा और पॉलिटिकल सेकंड जो रिवीजन है यहाँ पर वो आप लोगों को जाकर करना है, यानी कि पंचायती राज सिस्टम का सेकंड पार्ट। ओके, नेक्स्ट देखेंगे कल। आइए अब नजर डालते हैं आज के क्विज के ऊपर। सबसे पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की जो अभी रिसेंटली सबमिट होने वाली है वो कहां पर होने वाली है ये आप लोगों को बताना है। सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा अभी हड़काया गया हरियाणा जो स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा यहाँ पर जो बात आई निकलकर, तो यहाँ पर हरियाणा गवर्नमेंट को अभी हड़काया गया कि कैसे क्या कंडीशन यहाँ पर चल रही है, कौन सा लॉ है जहां पर ये पावर देता है ये सब हरकतें करने के लिए सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को। नेक्स्ट यहाँ पर पर्सनैलिटी का नाम बताना है जिनके द्वारा फिफ्थ मास्टर और फिफ्टींथ मेजर टाइटल अभी जीता गया, ये गोल्फ की बात यहाँ पर की जा रही है। इसी के साथ में आप लोगों को यहाँ पर बताना है कि कौन सी यहाँ पर कंट्री है जहां पर बहुत सारे जो लोग हैं वो आइसोलेशन में यहाँ पर रह रहे हैं, और वो टर्म भी नीचे कमेंट बॉक्स में बताएगा जो अभी आप लोगों को मैंने बताई थी। पर्सनैलिटी का नाम बताना है जो कि नए chief justice of high court बनाए गए हैं आंध्र प्रदेश के, उनका नाम आप लोगों को बताना है। बेटला नेशनल पार्क ये कहां पर है, ये है झारखंड के अंदर। आप लोगों को बनाया पर्टिकुलर प्लेटू का नाम आप लोगों को बताना है जहां पर ये सिचुएटेड है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। आई होप कि आप लोगों को लेक्चर पसंद आएगा। मिलता हूं मॉर्निंग में एग्जैक्ट चार बजे। जरूर कोशिश कीजिए उठने की, पर कोशिश करेंगे तो आप लोग उठ जाएंगे और क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश किया कीजिए ताकि आप लोग भी कंफर्टेबल फील करें। तो इसी के साथ में बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।